तो इस वीडियो में जो हम Galaxy S21 FE Snapdragon triple eight versus Galaxy S21 FE Exynos 2100 में जो है Geekbench टेस्ट जो है करने वाले, तो देखेंगे कि कौन सा फ़ोन जो है ज़्यादा अच्छे स्कोर्स लाता है Geekbench में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक्सिनोस वेरिएंट है वाइट कलर का, ये स्नैपड्रैगन वेरिएंट है हमारा ऑलिव ग्रीन कलर का। ये सारे इनके स्पेक्स वगैरह आप देख सकते हो इन शॉर्ट। यहाँ पे ये सिस्टम नहीं दिखा रहा तो इसे जो है फिर से यहाँ पे ऑन करते हैं। और यहाँ पे जो है एडवर्टीज़मेंट आएगी क्योंकि जो है हमारा Geekbench जो है विदाउट इंटरनेट कनेक्शन काम नहीं करता है। और मुझे आपको यहाँ पे स्पेक्स भी दिखाना है इसलिए। और टेम्परेचर देख लेते हैं, दोनों का टेम्परेचर है थर्टी सेवन है, एक्सिनोस का थोड़ा सा ज़्यादा है, थर्टी सिक्स थर्टी सेवन है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो टेम्परेचर वगैरह, यहाँ पे सेंसर्स वगैरह दिखा रहा है। तो चलिए थर्टी सेवन थर्टी सिक्स टेम्परेचर हो गया, सारे बैकग्राउंड के ऐप्स वगैरह बंद कर दिए। दोनों जो है सेम सॉफ्टवेयर अपडेट पे जो है देखने मिलते हैं। दोनों में ब्राइटनेस भी जो है मैंने यहाँ पे सेम रखी हुई है और कोई भी चीज़ें यहाँ पे चल नहीं रही है एक्सेप्ट वाईफाई। दोनों में भी जो है फाइव गीगाहर्ट्ज़ का वाईफाई कनेक्टेड है। और यहाँ पे हम जो है Geekbench टेस्ट को रन करने से पहले यहाँ पे भी आप जो इसके स्पेक्स देख लीजिए और करते ही टेस्ट शुरू, थ्री टू वन एंड गो। तो दोनों में एक साथ जो है मैंने टेस्ट शुरू की है। तो देखते कौन सा फ़ोन जो है पहले टेस्ट जो है कंप्लीट करता है और कौन सा फ़ोन जो है ज़्यादा यहाँ पे जो है स्कोर लेके आता है। वैसे मैं ये जो एक्सिनोस वेरिएंट है ये 2100 वाला, ये लास्ट वन ईयर से यूज़ कर रहा हूँ और मुझे इसमें कोई परफॉर्मेंस रिलेटेड इश्यूज नहीं आए क्योंकि मैं गेमर नहीं हूँ। डे टू डे यूसेज में जो है दोनों भी प्रोसेसर कैपेबल है, सारे टास्क जो है हैंडल कर लेते, कोई इशू नहीं है। और अभी यहाँ पे जो है मैंने ग्यारह बज के उन्नीस मिनट में हमने जो है टेस्ट शुरू की है और अभी भी यहाँ पे आप देख सकते हो स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट में जो थ्री परसेंट यहाँ पे दिखा रहा है, अभी एक्सिनोस ट्वेंटी वन हंड्रेड में थ्री परसेंट दिखा रहा है। तो इसे कंटिन्यू होने देता हूँ, जैसे ये फ़ोन नाइन्टी परसेंट या नाइन्टी परसेंट के ऊपर जाएंगे मैं वीडियो को जो है रेज्यूम कर लूँगा। तो अभी करता हूँ मैं वीडियो पॉज। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हो हमने टेस्ट ऑन कर शुरू करके जो है आ, कुछ मिनट्स हो चुके हैं और यहाँ पे स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट जो अभी भी अहेड है एक्सिनोस ट्वेंटी वन हंड्रेड के कंपैरिजन में। और टेम्परेचर मुझे दोनों में कुछ ऐसा खास यहाँ पे मतलब वार्म वगैरह नहीं लग रहे, दोनों भी फ़ोन ठीक ठाक टेम्परेचर लग रहा है। अभी यहाँ पे मैं जो है आपको टेम्परेचर नहीं दिखा सकता, लेकिन टेस्ट जैसे ही पूरी हो जाए वैसे टेम्परेचर दिखाऊंगा। बिफोर जो टेम्परेचर था वो था एक्सिनोस का थर्टी सेवन और स्नैपड्रैगन का थर्टी सिक्स डिग्री। तो इसे कंटिन्यू होने देता हूँ और आपको जैसे ही कोई हंड्रेड परसेंट पे पहुंच जाएगा या फिर हंड्रेड परसेंट होने वाला हो तो वीडियो रिज्यूम करके आपको दिखा दूंगा वापस से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट वेरिएंट है ये जो है ये हमारी टेस्ट को जो कंप्लीट कर चुका है ऑलमोस्ट, यस हो चुकी है हंड्रेड परसेंट। और यहाँ पे स्कोर निकल के आया single score eight zero two, multi score multi core score three five two six.
और ऑलमोस्ट जो है ट्वेंटी टू परसेंट से जो है अहेड रहा है हमारा ये Snapdragon triple eight variant Galaxy S twenty one F E. तो यस, जो ट्रिपल एट है बेटर परफॉर्म कर रहा है यहाँ पे गीक बेंच पे, लेकिन रियल लाइफ में जो है दोनों फ़ोन में यूज़ कर रहा हूँ ऐसे कुछ खास बड़ा डिफरेंस नहीं है, एक्सेप्ट गेमिंग और कुछ ऐसे हेवी टास्क होंगे जिसमें जो है रेंडरिंग वगैरह होगी वैसे वाले, या फिर एक्सेल में जो है हज़ार पेजेस वगैरह ओपन कर रहे हैं, ऐसे कुछ थोड़े हैवी टास्क होंगे तो ये जो स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट वेरिएंट है थोड़ा जो है बेटर परफॉर्म करेगा हमारे इस Exynos 2100 से। और टेम्परेचर इसका देख लेते हैं इमीडिएटली कितना है, इसका 36 था और अभी टेस्ट ये होने के बाद जो इसका टेम्परेचर यहाँ पे, इसे फिर से बंद करके, तो 36 से अराउंड जो है 39, 3 डिग्री जो है इसका बढ़ चुका है टेम्परेचर, और इसमें 37 था, तो देखते हैं इसका 37 का जो है कितना टेम्परेचर यहाँ पे इंक्रीज़ होने वाला है। दोनों के स्कोर भी जो है कंपैरिजन के लिए रखता हूँ मैं, 93 हो चुका है। तो इसमें 3 डिग्री जो है टेम्परेचर बढ़ा है, इसमें कितना टेम्परेचर बढ़ा है वो एक बार देख लेंगे। तो आप देख सकते हो स्कोर में भी जो है स्पेशली मल्टी कोर में तो थोड़ा ज़्यादा डिफरेंस यहाँ पे मुझे दिख रहा है। सिंगल कोर तो थोड़ा ठीक ठाक है, लेकिन मल्टी कोर में जो है हमारा जो स्नैपड्रैगन Exynos 2100 है अच्छा ही परफॉर्म कर रहा है, लेकिन सिंगल कोर में अच्छा परफॉर्म कर रहा है, लेकिन मल्टी कोर में जो है यहाँ पे Exynos 2100 जो इतना कुछ खास परफॉर्म नहीं कर रहा है। टेम्परेचर एक बार देख लेते हैं इमीडिएटली जाके यहाँ पे 37 से कितना हीट वगैरह हुआ है, तो अराउंड जो है 37 ही है। तो टेम्परेचर यहाँ पे जो इसने कुछ खास इम्प्रूव मतलब इंक्रीज़ नहीं किया है, आ, लेकिन जो परफॉर्मेंस है वो थोड़ा यहाँ पे कम निकल के आया है। और यहाँ पे सैमसंग फ़ोन में जो है कुछ बैटरी में जो सेटिंग्स भी मिलती है जिसमें जो हम परफॉर्मेंस मोड ऑन करके जो है इन्हें वापस से टेस्ट करा सकते हैं, लेकिन दोनों में भी जो है वो परफॉर्मेंस मोड ऑफ है, तो वो ऑफ होने के बाद भी जो है स्नैपड्रैगन यहाँ पे अच्छा स्कोर निकाल के दे रहा है as compare to Exynos 2100। तो इसलिए हो सकता है एक्सिनोस में कि बैटरी बचाने के लिए जो है परफॉर्मेंस जो है थोड़ा यहाँ पे इन्होंने कम करके जो यहाँ पे ये स्कोर दिखाया होगा, लेकिन तो भी जो है मुझे लगता है स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट जो है अच्छा ही परफॉर्म करने वाला है। तो ये था हमारा Geekbench test between Snapdragon triple eight and Exynos twenty one hundred. तो यहाँ पे जो है दूसरे फ़ोन के भी जो है यहाँ पे हमें सिंगल कोर कंपैरिजन के लिए दिखाया है स्कोर्स, तो देख सकते हो बहुत सारे यहाँ पे अठारह सौ, सोलह सौ वगैरह के जो है, तो थाउजेंड के रेंज में जो है ये S twenty one F E जो है आते हैं, और ये मल्टी कोर में है।
Your device और यहाँ पे एवरेज स्कोर दिखाया है डिवाइस का 2178 तक जो है ये डिवाइस जाता था मेरा। तो भी जो है यहाँ पे मल्टी कोर में जो है कमी है स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट के कंपैरिजन में। और सिंगल स्कोर कोर में आप देख सकते हो थाउजेंड ट्वेंटी सेवन तक जो है ये टच हुआ है, लेकिन पता नहीं इस बार जो है सेवन ट्वेंटी नाइन पे क्यों अटक गया। तो इस तरह से जो है हमें ये Geekbench जो है स्कोर्स दोनों के देखने मिलते हैं। थोड़े वैरी करेंगे क्योंकि ये सिंथेटिक जो है बेंचमार्क टेस्ट जो है रियल वर्ल्ड परफॉर्मेंस को जो है कुछ इतना खास अफेक्ट नहीं करते। तो मैंने जैसे कहा गेमर वगैरह हो तो ट्रिपल एट थोड़ा अच्छा परफॉर्म करेगा, लेकिन गेमिंग ही करनी है, हेवी टास्क करने है तो दूसरे और भी अच्छे ऑप्शन है एट जेन वन के साथ, उन्हें भी जो आप देख सकते हो। तो ये था हमारा Geekbench test between Galaxy S21 FE Snapdragon triple eight and Exynos 2100। Video पसंद आए तो वीडियो को जो आप लाइक कर सकते हो, चैनल को यहाँ पे नीचे सब्सक्राइब कर सकते हो। कुछ क्वेश्चन क्वेरीज होंगे इन दोनों के और कुछ कंपैरिजन देखने हैं तो नीचे COMMENT कीजिए, वैसे मैं कंपैरिजन वीडियो करूंगा, चैनल पे जल्दी से जल्दी अपलोड करूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।